टिक टॉक से लोगों के दिल को जीतने वाली स्टार सोनाली फोगाट को बीजेपी ने वोटरों का दिल जीतने के लिए मैदान में उतार दिया है बीजेपी ने सुनाली फोगाट को आदमपूर से टिकेट दिया है लेकिन सुनाली अपने एक बयान को लेकर इन दिनों विवादों में घिर आई है ये रिपोर्ट देखिए हर्याना मिधान सभाद चुनाव में बीजेपी की टिकेट से मैदान में उतारी टिक्टॉक स्टार सुनाली फोगाट विवादों में घिर गई टिक्टॉक पर अपनी अदाएं बिखेर कर लोगों का दिल जीतने वाली सुनाली वोट्रों का दिल जीतने में नाकाम साविद हो रही है आदमपुर रधासवाद सीट से वीजेपी के उमीदवार सुनाली फोगाट ने बात समन गाउ में चुना प्रचार की दुरान भारत माता किनारे लगाने को लेकर जोड देने लगी जब भीड में मौजूद कुछ लोगों ने ऐसा नहीं किया कि उन्होंने कहा कि पाकिस्तानी हो क्या हिंदुस्तान से आये हो तो भारत माता की जै बोल उन्होंने यहां तक कहा कि जो भारत माता की जै नहीं बोल पाए उनका वोट किसी काम कर रही जिसको लेकर जमकर विवा जाना हुआ और उस सभा में बाकी लोगों की साथ-साथ एक साइड में कुछ लड़के भी थे उसी गाओं के थे कॉलेज के लड़के थे और मेरा उसी गाओं में जन्म हुआ है मैं बालसमन गाओं की बेटी हूँ और जब मैंने अपना साम मौदन देना शुरू किया और भारत माता का जैकारा लगाया तो उन लड़कों ने भारत माता की जै नहीं बोली मुझे गुस्सा आया और मैंने कहे दिया कि क्या आप लोग पाकिस्तान से आये हैं बस इस बात का इशियू बन गया और अगर इस बात से किसी को ठेस महुची है तो मैं माफी चाहती हूँ सुनाली भोगाट के टिक टॉक पर करीब सवालाख फॉलोवर हैं और उन्होंने करीब 175 वीडियो बनाया है जो हर्यारा में खास कर घिवा मतदाताओं के बीच काफी लोग प्रेया है हम तेरी मुहाबत में यूपारल रहते हैं दीवाने मुहाबत में आदमपूर में सुनाली भोगाट का मुकाबला कॉंगरूस से कई बार विधायक रह चुकी कुल्दीब बिश्णोई से रहे 52 साल से आदमपूर विधांसवा सीट पर पूर मुख्यमंद्री और कॉंगरूस के दिगज रहता भजनलाग के परिगार का शासन रहा है उनके किले को आज तक यहां से कोई डाहा नहीं पाया बीज़पी के लिए सीट चुनोतियों से कम नहीं है यह देखना दल्चस्प रहेगा कि क्या सुनारी फुल्बीब विश्णोई को पठकली देपाएंगी या नहीं आदमपूर आइंटीबी के लिए इसार से राजिश्टू की रिप्याएंगा